यहेचकिल भविश्वक्ता की पुस्तक अध्याए 27 यहोवा का यह वचन मेरे पांस महुचा, हे मनुश्य के संतान, सोर के विशय एक विलाप का गीत बना कर उससे यो कह, हे समुद्र के पैठाव पर रहने वाली, हे बहुत से द्विपो के लिए देश-देश के लोगों के सा प्योपार करने वाली, परमिश्वर यहोवा यहो कहता है, हे सोर, तुने कहा है कि मैं सरवांग सुन्दर हूँ, तेरे सिवाने समुद्र के बीच है, तेरे बनाने वाले ने तुझे सरवांग सुन्दर बनाया, तेरे सब पट्रिया सनीर परवत के सनोबर की लकड़ी की बन तेरे जहाजों का पटाव कितियों के द्वीप से लाय हुए सीधे, सनोबर की हाथी दांत चड़ी हुई लकडी का बना है। हे सोर, तेरे ही बीच के बुद्धिमान लोग तेरे मांजी थे, तेरे कारिगर जोडाई करने वाले गबलनगर के पूर्निये और बुद्धिमान लोग थे। के कारन तेरा प्रताब बढ़ा था। तेरी शहरपनाह पर तेरी सेना के साथ अरुवत के लोग चारो ओर थे और तेरे गमटों में शूरवीर खड़े थे। उन्होंने अपनी ढाले तेरी चारो ओर को शहरपनाह पर टांगी थी। तेरी सुंदरता उनके द्वारा पूरी हुई थी। अपनी सप्रकार की संपत्ती की बहुतायत के कारण तर्शुशी लोग तेरे ब्योपारी थे। उन्होंने चांदी, लोहा, रांगा और सीसा देकर तेरा माल मोल लिया। यावान, तुबन और मेशिक के लोग तेरे माल के बदले दास्तासी और पितल के पात्र तुझ से ब्योपार करते थे। तर्गमा के घराने के लोगोंने तेरी संपत्ती लेकर गोड़े, सवारी के गोड़े और खचर दिये। ददानी तेरे ब्योपारी थे, बहुत से माथिदा के सिंग और आबनूस की लकड़ी ब्योपार में लाते। तेरी बहुत कारिगीरी के कारण आराम तेरा ब्योपारी था। मरकत, बैंजनी रंका और बुटेदार वस्तर, सन, मुंगा और लाडली देकर वे तेरा माल लेते थे। यहुदा और इसराल भी तेरे ब्य तुझ में बहुत कारिगीरी हुई और सप्रकार का धान इकटा हुआ। इससे दमिशक तेरा ब्योपारी हुआ। तेरे पास हिल बोन का दाखमधु और उजला उन पहुचाया गळा। वदान और यावान ने तेरे माल के बदले में सूद दिया। और उनके कारण भौलाद तज और अगरमे भी तेरा ब्योपार हुआ। सवारी के चार जामे के लिए ददान तेरा ब्योपारी हुआ। अरब और केदार के सब प्रधान तेरे ब्योपारी ठहरे। उन्होंने मेमने, मेंधे, बक्रे लाकर तेरे साथ लेंदिन किया। शबा और रामा के ब्योपारी तेरे ब्योपारी ठेरे। तर्शिश के जहाज तेरे ब्योपार के माल के डोने वाले हुए। उनके द्वारा तू समुदर के बीच रहकर बहुत धन्वान और प्रतापी हो गई थी। तेरे खिवयों ने तुझे गहरे जल में पहुचा दिया है और पुरवाई ने तुझे समुदर के बीच तोड़ द जिस दिन तु डूबेगी उसी दिन तेरा धन समपत्ती, ब्योपार का माल, मलाह, मांची, जुड़ाई का काम करने वाले, ब्योपारी लोग और तुझे में जितने सिपाई है और तेरी सारी भीडभाड समुदर के बीच गिर जाएगी। तेरे मांचीों की चिलाहट के पर से उतरेंगे, और वे भूमी पर खड़े होकर तेरे विशे में उचे शब्द से बिलग-बिलग कर रोएंगे, वे अपने अपने सिर पर धूली उड़ा कर राख में लोटेंगे, और तेरे शोक में अपने सिर मुंडवा देंगे, और कमर में टाट बांध कर अपने मन क कड़े दुख के साथ तेरे विशय में रोएंगे और छाती पीटेंगे, वे विलाप करते हुए तेरे विशय में विलाप का यह गीत बना कर गाएंगे, सोर जो अब समुदर के बीच चुपचाप पड़ी है, उसके तुल्य कौन नगरी है, जब तेरा माल समुदर पर से निक तु अथाह जल में लहरों में तूटी, उस समय तेरे विवपार का माल और तेरे सब निवासी भी तेरे भीतर रहकर नाश होगे, तापो के सब रहने वाले तेरे कारण विस्मित हुए, और उनके सब राजाओं के रोएं खड़े होगे, और उनके मुह उदास देख पड़ हैं, देश देश के विवपारी, तेरे विरुद्ध हथोड़ी बजा रहे हैं, तु भहे का कारण हो गई है, और फिर स्थिर न रह सकेगी